हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको एक ऐसे योग के बारे में बताऊंगा, इस योग के प्रभाव से विवाह तो बहुत सी बार हमने देखा है समय पर हो जाता है, लेकिन उसके बाद भी वैवाहिक समस्या रहती है, पति पत्नी में तनाव वाली स्थिति रहती है और दूसरे विवाह के योग भी इसी योग से बन जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में यदि ध्यान न दे तो तलाक वाली स्थिति भी बन जाती है। और बहुत सी कुंडलियों में हमने देखा है इस योग के प्रभाव से यदि कहीं सगाई होती है तो सगाई भी एक बार होती है, टूट जाती है, फिर दूसरी बार होती है, टूट जाती है। ऐसी स्थितियां इस योग के प्रभाव से बनती है। तो आज एक सामान्य से छोटे से योग के बारे में चर्चा करेंगे और इस योग को समझने के लिए सबसे पहले आपको इस कुंडली को, इस चार्ट को देखना होगा। यहाँ पर आप इस कुंडली को ध्यान से देखें, सामान्य सी कुंडली है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, जिस किसी की भी कुंडली में इस प्रकार का योग है उनको इस प्रकार की स्थिति रहेगी, ऐसी समस्या रहेगी। आपको अपनी लग्न कुंडली ही खोलकर देखनी है, अन्य कोई भी कुंडली खोलकर नहीं देखनी है। और सबसे पहले देखना है आपको लग्नेश को, लग्न के स्वामी को देखना है, सप्तम के स्वामी को देखना है और चंद्रमा को देखना है। इन तीनों की स्थिति को देखना है। लग्न में क्या अंक लिखा हुआ है, सप्तम में क्या अंक लिखा हुआ है और चंद्रमा किस अंक पर बैठा हुआ है, लिखा हुआ है कुंडली में, उसे देखें। यदि तीनों ही लग्न का स्वामी, लग्न का जो भी स्वामी है, लग्न में जो राशि लिखी हुई है, प्रथम भाव में जो राशि लिखी हुई है उसके स्वामी का पता आप इसी चार्ट से करेंगे। ऊपर लिखा हुआ है, सभी राशियों के नाम लिखे हुए हैं, उनके स्वामी लिखे हुए हैं, उनके अंक भी लिखे हुए हैं। मान लीजिए लग्न में पाँच का अंक लिखा हुआ है तो लग्न का स्वामी कौन होगा? सूर्य, क्योंकि पाँच नंबर सिंह राशि का होता है और उसका स्वामी सूर्य होता है। तो इसी प्रकार से आप समझ सकते हैं। और सप्तम में जो राशि लिखी हुई है उस राशि के स्वामी को देखें, कौन है, कहाँ बैठा है, किस राशि पर बैठा हुआ है, उसे देखें। तो लग्न का स्वामी, सप्तम का स्वामी और चंद्रमा, ये तीनों यदि कुंडली में द्विस्वभाव राशियों पर हो, अर्थात अस्थिर राशियों पर हो। अब द्विस्वभाव राशियां कौन-कौन सी होती है? मिथुन, कन्या, धनु और मीन।
मिथुन, कन्या, धनु और मीन, तीन, छः, नौ और बारह, ये चार अंक जो होते हैं ये द्विस्वभाव राशियों के होते हैं। ये चार राशियां द्विस्वभाव राशियां कहलाती है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के भी मन में दो दो विचार आते हैं, बहुत सी बार टालम टोल करते हैं। विवाह में भी बहुत सी बार शादी होने के बाद भी फिर बाद में अगर ऐसी स्थिति बने तो बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है। तो द्विस्वभाव राशियों पर यदि लग्न का स्वामी हो, सप्तम का स्वामी हो और चंद्रमा हो, ये तीनों ही यदि द्विस्वभाव राशियों पर ही हो, ऐसी स्थिति में ऐसे लोगों की राशि केवल मिथुन, कन्या, धनु और मीन ही होगी। इन चार राशि वाले लोग ही इससे प्रभावित होंगे। और लग्न का स्वामी और सप्तम का स्वामी भी तीन, छः, नौ और बारह इन अंकों पर ही होगा, तब जाकर ऐसी स्थिति बनेगी। और ऐसी स्थिति से फिर शादी होने के बाद भी पति पत्नी में मनमुटाव वाली स्थितियां, फिर झगड़े बढ़ जाते हैं और फिर दूसरे विवाह की तरफ बढ़ते हैं। पहला विवाह टूट जाता है, तलाक हो जाता है। ऐसी स्थितियां हमने अनेकों कुंडलियों में देखी है। जब कुंडली मिलान करते हैं उस समय भी इस प्रकार के योग यदि किसी लड़के या लड़की की कुंडली में हो तो वह आनाकानी करता है या सगाई होने के बाद फिर टूटने वाली स्थिति भी इसी योग के कारण बनती है। तो आपको इस योग को हमेशा ध्यान में रखना होगा। जब भी कुंडली मिलान करते हैं इस स्थिति को अवश्य देखें। और यदि यह वीडियो पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि भविष्य में भी आपको समय पर अच्छी अच्छी जानकारियाँ मिल सके। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।